नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके सामने ये लेके आया हूँ ये जो एलईडी की ट्यूबलाइट है, इसका नाम है halonix Prime Trinity. ये काफ़ी इंटरेस्टिंग सी ट्यूबलाइट लगी मुझे और इसलिए मैंने इसे परचेज़ किया। आ, इसका रीज़न मेरा परचेज़ करने का ये था ताकि ये आ, मैं करंटली जो लाइट यूज़ कर रहा हूँ घर में वो एक सी एफ़ एल बल्ब है ट्वेंटी सेवन वाट का। तो मुझे लगा कि ये इस ट्यूबलाइट के लेने से मुझे थोड़ा बहुत फीचर्स मिल जाएंगे। आ, आप देख सकते हैं कि इसका जो नाम है ट्रिनिटी, ट्रिनिटी मतलब तीन, और तीन मतलब इसमें तीन अलग-अलग कलर आते हैं। और आ, ये डिमेबल है, मतलब इसमें आप, आप इसका जो ब्राइटनेस है इस कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इसमें खासियत है कि इसमें ये रिमोट आता है। आप देख सकते हैं कि काफ़ी कॉम्पैक्ट और काफ़ी क्यूट सा रिमोट है। इसमें दो ट्रिपल ए बैटरी लगती है। आ, बैटरी हालांकि साथ में नहीं आती, आ, लेकिन ये काफ़ी कॉम्पैक्ट है। सो, आ, सबसे इसका बढ़िया फीचर जो है, आ, जैसे मैंने कहा आपको कि इसका जो ट्रिपल लाइट है यानी कि तीन चेंजेबल कलर्स है। आप देख सकते हैं कि इसका जो फर्स्ट कलर जो बताया है यहाँ पे वार्म वाइट, आ, ये थोड़ा बहुत सूरज की रोशनी जैसा है, आ, थोड़ा येलोइश कलर है, आ, अच्छा लगता है जब भी ऑन करेंगे तो ये। आ, इसमें सेकंड न्यू जो है वो है न्यूट्रल वाइट। आ, ये लाइट आ, बिल्कुल बेज कलर का है, लाइट येलो जैसा, काफ़ी अच्छा लगता है रात को ऑन किया हुआ तो। और सबसे लास्ट में जो हमेशा जो हर एक एलईडी में दिखता है वो कूल वाइट, ये ब्लूइश वाइट जैसा है जो हमेशा नॉर्मल जो सी एफ एल मेरा है, आप देख सकते हैं बैकग्राउंड में ये इसी कलर का है। Amazon से मंगाया था ये, मुझे सिक्स नाइन्टी नाइन में आ, पड़ा। और आप इसमें देख सकते हैं कि ये जो फीचर्स है। और एक चीज़ मैं बताना भूल गया आपको कि ये ऐप के थ्रू भी कंट्रोल कर सकते हैं। जी हाँ, ये इसका एक ऐप आता है halonix का, मैं आपको बता दूंगा कैसे सेटअप करना है और वो उस ऐप से इस ट्यूब को कंट्रोल कर सकते हैं। तो कलर चेंजिंग डिम करना ये सिर्फ ऐप और इस रिमोट से ही आप कर सकते हैं और इसका कोई दूसरा तरीका नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसे ऑलरेडी अनबॉक्स कर दिया है। ये इस प्रकार की दिखती है, काफ़ी लंबी है, I think चार फीट है इसकी लेंथ। और आप देख सकते हैं ये ट्वेंटी वाट वाली है।
इसके साथ एक्चुअली एक प्रॉब्लम हुई थी कि मेरे, मुझे ये बॉक्स में इसका जो वॉल माउंटिंग किट आता है, जो छोटा सा किट होता है, वो नहीं मिला, तो मुझे वो मार्केट से ख़रीदना पड़ेगा। हालांकि अभी फ़िलहाल दुकान सब बंद है तो मैं नहीं जा पा रहा हूँ, लेकिन इसका जो एक कनेक्टर आता है वो मुझे ख़रीदना है। और इसके पीछे जो क्लिप्स आती है, इसमें दो क्लिप आएंगी, वो आपको वॉल माउंट करनी है और इस ट्यूब को उसमें अटैच करना है बस। तो आप देख सकते हैं काफ़ी लंबी है ये ट्यूब, फोर फीट। और मैं आपको इसे थोड़ी देर में चालू करके दिखाता हूँ। फ़िलहाल इसको ज़मीन पे ही चालू करके दिखा दूंगा आपको कैसे चलती है ये, और फिर आ, उसके फंक्शंस और फीचर्स कैसे करते हैं मैं आपको थोड़ी देर में दिखाता हूँ। तो होल्ड ऑन। सो मैंने ये ट्यूबलाइट फ़िलहाल इस एक्सटेंशन बोर्ड पे लगा दी है और एक्सटेंशन का पावर मैंने आउटलेट वहाँ से लिया है। फ़िलहाल ये टेस्ट करने के लिए, आपको दिखाने के लिए कि ये कैसा चलता है, मैंने इसे फ़िलहाल टेम्प्रेरी फेजेस पे यहाँ पे कनेक्ट किया है। आ, आप देख सकते हैं कि आ, मेरे पास इसका रिमोट भी है। इसका रिमोट मैंने ऑलरेडी कॉन्फ़िगर कर कॉन्फ़िगरेशन कर दिया है, इसके साथ पेयर कर दिया है। तो मैं आपको फिर से बता दूंगा आपको कैसे पेयर करना है, लेकिन आ, मैं इसे अभी फ़िलहाल ऑन करके दिखाता हूँ। ये देखिए इसका ब्राइटनेस ऐसा है, ये इसका डिफ़ॉल्ट मोड है। और ये देखिए इसके, इससे हम ऑन और ऑफ़ भी कर सकते हैं। ये ऑफ हो गए और इससे ऑन हो जाता है। सो ये बेसिक ऑन ऑफ है, आपको पहले इसे पेयर करना है फिर ही ये चलेगा। सो मैं आपको बताता हूँ कैसे इसे पेयरिंग करते हैं और फिर आप सेम पेयर कर सकते हैं। सो आपको पहले करना है कि ट्यूबलाइट का बटन बंद करना है और आपको ये जो ए वाला बटन है, फ़िलहाल तो मैंने ए पे रखा है, ये ग्रुप बटन है। इसमें आप साथ में एक से ज़्यादा, अगर अगर आपके पास एक से ज़्यादा ट्यूब्स है तो आप इसे ग्रुप्स कर सकते हैं। जैसे कि बी वाला बेडरूम के लिए कर देंगे, सी वाला किसी और चिल्ड्रन रूम के लिए कर देंगे, ऐसे। तो आपको ये ए बटन दबा के रखना है और उसी टाइम पे आपको ट्यूबलाइट ऑन करनी है और ट्यूबलाइट पेयरिंग मोड में चली जाएगी और तीन बार ब्लिंक होगी। तीन बार ब्लिंक होने के बाद वो पेयर हो जाती है। तो फ़िलहाल मैं इसे आपको दिखाता हूँ कैसे पेयर करना है। ओके, सो अभी मैं बताऊंगा आपको कि पेयरिंग कैसे करनी है। आप देख सकते हैं कि मेरे हाथ में रिमोट है और ट्यूबलाइट बंद है, पावर उसका बंद है। आपको इस ग्रुप बटन में से किसी भी बटन को साथ में दबा के रखना है। जैसे मैंने यहाँ पे ए दबा के रखूँगा तो यहाँ पे जो एलईडी बटन है वो ब्लिंक होना स्टार्ट हो जाएगी, चमक चालू हो जाएगी। जैसी ब्लिंक होती है आपको ये स्विच ऑन करना है मेन पावर से। ये आप ऊपर फिटिंग करने के पहले भी चेक कर सकते हैं या बाद में भी आप ये सब पेयरिंग कर सकते हैं। सो, मैं यहाँ पे स्विच दबा के रखूँगा, ए ब्लिंक होगी ये एलईडी और मैं स्विच ऑन कर दूँगा। आप देख सकते हैं कि मैं दबा के रखा है ये ये देखिए बैकग्राउंड में तीन बार ब्लिंक होगी ट्यूबलाइट और ये पेयरिंग मोड में चली गई। देखिए फिर अभी हम इसे ऑफ करेंगे। ये देखिए, सो ये पेयर हो गई है, ऑन ऑफ यहाँ से हम रिमोट से इजीली कर पाएंगे। सो फ़िलहाल तो आ, हम नॉर्मल जो इसका जो न्यूट्रल वाइट है जो वो चालू है डिफ़ॉल्ट। मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें तीन कलर के ऑप्शंस यहाँ पे बटन पे हैं। एक तो डब्ल्यू डब्ल्यू जो है वार्म वाइट, फिर ये जो सी में जो दिया है कूल वाइट, और ये neutral white. So warm white में ये कलर ऐसा होता है, ये देखिए, और कूल वाइट में ये वाला ऐसा होगा, और न्यूट्रल वाइट में ये ऐसा होगा। मैं इसको थोड़ी देर मैं इसको फिर से दिखाता हूँ। मेरा जो C F L button, C F L जो बल्ब है वो चालू है, उससे मैं बंद करता हूँ और फिर से आपको दिखाता हूँ। सो, अभी मैंने मेरा घर का लाइट जो है वो बंद कर दिया है और ये देखिए अभी इसे हम चालू करेंगे वार्म वाइट पे। हालांकि आपको कैमरे में दिखाई नहीं देगा, लेकिन ये काफ़ी येलोइश कलर दिख रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और ये कूल वाइट है और ये न्यूट्रल वाइट है। सो, आपको इस रिमोट से आप इसके जो ब्राइटनेस लेवल है आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। सो, ये देखिए, इसे आप इसको दबाने से ये देखिए लाइट कम होती जाएगी और ये बिल्कुल कम हो गई है, एकदम अंधेरा हो गया, ऑलमोस्ट घर में पूरा अंधेरा हो गया है, आप देख सकते हैं। तो तीनों कलर में आप ब्राइटनेस लेवल कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए, इसे फुल कर देता हूँ, काफ़ी रोशनी आती है घर में, फुल लाइट पे फुल कर दिया है तो। सो बेसिक फीचर यही है, स्लीप मोड दिया है, ऑन ऑफ दिया है, और इस नीचे ग्रुप बटन में आप मल्टीपल साथ में एक से ज़्यादा ट्यूब्स आप सिंक कर सकते हैं साथ में। आइए मैं आपको बताता हूँ कि इस ट्यूबलाइट को मोबाइल ऐप से कैसे सिंक करें, पेयर करें और कैसे चलाएं। सो, आ, मैं अभी बताऊंगा आपको कि आपको पेयरिंग और कंट्रोल कैसे कर सकते हैं इस ट्यूब को आप आपके ऐप से। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास ये एंड्रॉयड फ़ोन है। आपको प्ले स्टोर में जाके halonix आर एफ ये सर्च करना है, आईडी इसे इंस्टॉल करना है।
आइए मैं आपको आज अभी दिखाऊंगा कि ऐप के ज़रिए आप इस ट्यूबलाइट को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। सो, आपको पहले ऐप जैसे ही आप डाउनलोड कर लेंगे, आपको इसका ब्लूटूथ और वाईफाई ऑन करना है। आ, ये शायद वाईफाई के ज़रिए चलता है। सो, आपके घर में राउटर की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, राउटर से कनेक्ट नहीं होता, लेकिन फ़ोन का वाईफाई और ट्यूबलाइट का वाईफाई जो है वो उसके ऊपर चलता है। टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ के रे इस पर रेंज पे चलता है। सो, ये मैंने यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऐप डाउनलोड कर लिया। आपको यहाँ पे नीचे ऐड ग्रुप है वो दबाना है और मैं नाम दूंगा यहाँ पे बेडरूम और यहाँ पे ओके कर दिया। ठीक है, अभी यहाँ पे आपको बेडरूम के अंदर आना है, यहाँ पे बेडरूम ऑप्शन के अंदर आना है और यहाँ पे जो ये ब्लू कलर की जो आप देख सकते हैं एंटीना सिग्नल है, आपको ये दबाना है और जैसे दबाएंगे आपको स्विच ऑन करनी है लाइट पावर, मेन पावर के बटन से। सो, मैं यहाँ से ये दबाना है और जैसे आप दबाएंगे ये स्कैनिंग चालू हो जाएगी। सो, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे करना है। और जैसे ही सक्सेसफुल स्कैन हो जाएगा तो तीन बार लाइट ब्लिंक होगी। ये देखिए, फिर मैं अभी दिखाता हूँ आपको ये करके। आपको ये बटन दबाना है और फिर स्विच ऑन करना है। ये देखिए अभी ये सिंक हो गई है, आप देख सकते हैं कि तीन बार ब्लिंक हो गई है। मैं यहाँ से अभी कंट्रोल कर सकता हूँ। तो अभी ये फ़िलहाल ऑन है, ये देखिए ऑन देख सकते हैं, ऑफ हो गई। ऑन कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ से कलर मूड लाइटिंग्स चेंज कर सकते हैं, जैसे कि ये, ये डार्क येलो, वाइट और ये जो है इससे भी चेंज कर सकते हैं। स्लीप मोड भी यहाँ पे है। आ, ये ऐप से कलर तो चेंज नहीं कर सकते आप लोग, लेकिन दूसरे फंक्शंस आप यूज़ कर सकते हैं। आप लाइट डिम कर सकते हैं यहाँ से और ब्राइटनेस भी बढ़ा सकते हैं। सो, मुझे आप बताइए कि ये वीडियो कैसा लगा आपको। आ, इसके ऊपर अगर आपको कुछ आ, पूछना है कमेंट के माध्यम से आप बता दीजिए मुझे क्या कि इसमें आपको फीचर क्या अच्छे लगे। और अगर आपको ये ट्यूबलाइट बाय करनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, आप उस लिंक के ज़रिए आप इसे ख़रीद सकते हैं। धन्यवाद देखने के लिए, बाय।